जिनकी लाइफ से शादीशुदा ज़िंदगी का सुख खत्म होता जा रहा है, पहले की गलत आदतों से या फिर किसी और वजह से शरीर अंदर से इतना कमज़ोर हो गया है कि बहुत कोशिश करने पर भी पत्नी को सुख नहीं दे पा रहे हैं या नीचे की अंग की कमज़ोरी के चलते संतान सुख नहीं है, ऐसी स्थिति में फंस गए हैं कि समझ नहीं आता क्या करें। तो आज आपके लिए मैं जो नुस्खा लाई हूँ, वो बहुत ही आसानी से आपकी लाइफ में खुशियाँ ला देगा। इस नुस्खे के लिए आपको सबसे पहली चीज़ लेनी है छुहारा। इस नुस्खे में छुहारे लेने कितने हैं? आपको एक बार में सिर्फ़ पाँच छुहारे लेने हैं। ये एकदम सूखे और सख्त होते हैं, इसलिए इनको इस तरह तोड़ना है। या आप बेलन से तोड़ सकते हैं, या फिर इलायची कूटने वाले छोटे मूसल से भी तोड़ सकते हैं। तोड़ने से इसके बीज निकालना एकदम इजी हो जाता है। इसके फ़ायदे तो आप जानते ही होंगे, ये बॉडी में एनर्जी बढ़ाता है, खून की कमी पूरी करता है, ताकत बढ़ाता है, जोश बढ़ाता है और काम शक्ति बढ़ाता है। ये देखिए, इनको तोड़ने से इस तरह इसके बीज निकलेंगे, उनको हटा देना है। अब हमारे पास ये बिना बीज वाला छुहारा है। ये बिना बीज वाले पाँचों छुहारे हम एक ओखली में डालेंगे और इस तरह थोड़ा चूरा कर लेंगे। कूट कर थोड़ा पाउडर सा बना लेंगे। मुश्किल से दो मिनट लगेंगे। अभी इस नुस्खे का पूरा साइंटिफिक प्रूफ भी मैं आपको दिखाऊँगी ताकि आप इस नुस्खे की सही ताकत जान सकेंगे और इसका पूरा फ़ायदा ले सकेंगे। अब हम इसको एक साइड में रखते हैं और इस नुस्खे के लिए देखते हैं दूसरी चीज़, जो है बादाम। कमज़ोरी दूर करने के लिए, शरीर में ताकत बढ़ाने के लिए और नीचे के अंग में ताकत बढ़ाने के लिए बादाम के बारे में आयुर्वेद में इतना कुछ लिखा गया है और लड़कों के लिए बादाम से इतने नुस्खे बनाने बताए हैं कि कम से कम 50 वीडियो तो बादाम से बने नुस्खों पर ही दिए जा सकते हैं। तो इस नुस्खे के लिए हमको कितने बादाम चाहिए? 10 बादाम आपको लेने हैं इस नुस्खे के लिए। प्रूफ के लिए मैं आपको आचार्य बालकृष्ण जी के लिखे आर्टिकल का स्क्रीनशॉट दिखा रही हूँ, जिसमें उन्होंने भी बादाम के बारे में ये सब कुछ लिखा है। तो ये 10 बादाम आपको रात भर के लिए इस तरह पानी में भिगोकर छोड़ देना है। सुबह ये बादाम आपको पानी में से निकालकर छीलने हैं। मॉडर्न मेडिकल साइंस की बात करें तो देखिए, अमेरिका के एक प्रसिद्ध डाइटिशियन कैथलीन का 2022 में एक रिसर्च पेपर पब्लिश हुआ था, जिसके पहले ही पैराग्राफ में उन्होंने नीचे की अंग की ताकत बढ़ाने के लिए बादाम को ज़बरदस्त दवा बताया है। छिलका हटाने के बाद ये बादाम आपको मिक्सी के जार में डालने हैं। इसके साथ में थोड़ा सा दूध डालना है और फिर इनको पीसकर पेस्ट बना लेना है। अगर आपसे ये काम ओखली में हो सके तो और भी अच्छी बात है। नुस्खे के लिए ये एक और चीज़ बिल्कुल तैयार है। तो अब नेक्स्ट चीज़ इस नुस्खे के लिए क्या लेंगे? ये हम लेंगे किशमिश। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ सोनिया गोयल और ekunji चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, इस नुस्खे में हम 10 किशमिश लेंगे। किशमिश के फ़ायदे बताते हुए आचार्य बालकृष्ण जी लिखते हैं कि बिना बीज की छोटी किशमिश मधुर होती है, शीतल होती है, वीर्यवर्धक होती है और स्वादिष्ट होती है। यह खांसी, बुखार, रक्तपित्त आदि रोगों में उपयोगी है और यह मुँह के कड़वेपन को दूर करती है। मीठी होने के कारण ये चिपचिपी होती है, इसलिए इस पर बहुत सी धूल मिट्टी चिपकी रहती है। इसलिए ये किशमिश हम अच्छी तरह धो लेंगे। मॉडर्न मेडिकल साइंस की बात करें तो ये स्क्रीनशॉट देखिए, जिसमें भारत की एक प्रसिद्ध न्यूट्रिशन डॉक्टर गीता जी ने अपने एक आर्टिकल में किशमिश के बहुत सारे फ़ायदे बताए हैं, जिसमें उन्होंने साफ़ तौर पर इसे नीचे के अंग की कमज़ोरी दूर करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद बताया है। अब लास्ट चीज़ इस नुस्खे में हम लेंगे लौंग। तो इस नुस्खे में हमको कितनी लौंग लेनी है? हमको लेनी है सिर्फ़ दो लौंग। ये इस नुस्खे में कितनी असरदार है, इसके लिए मैं आपको आयुर्वेद के कोर्स की इस किताब के एक पेज की छोटी फ़ोटो दिखा रही हूँ, जिसमें लौंग को लड़कों की कमज़ोरी दूर करने के लिए बहुत ही खास लिस्ट में शामिल किया गया है। लौंग को इस तरह बिना भुने सूखा ही थोड़ा सा कूट लेना है, क्योंकि ये तीखी होती है और आप एक साथ पूरी लौंग खा नहीं सकेंगे। अब आपको करना यह है कि एक पतीले में करीब डेढ़ गिलास दूध ले लेना है। अगर देसी गाय का दूध मिल जाए तो बेस्ट है, वरना जो दूध आपके घर में डेली यूज़ किया जाता है वही ले लेना और इसमें ये सारी चीज़ें डाल देनी है। तो ये मैंने इसमें कुटे हुए पाँच छुआरे डाल दिए हैं, साथ में मैं इसमें ये पाँच बादाम का पेस्ट भी डाल रही हूँ। इसके बाद मैं इसमें ये दस किशमिश भी डाल रही हूँ और ये दो लौंग कूट कर इस दूध में मैं डाल रही हूँ। एक बार दूध को अच्छी तरह गर्म होने देंगे, फुल फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम बिल्कुल कम कर देंगे और दूध को ओटने देंगे। करीब पंद्रह मिनट तक आपको ये दूध ओटाना है। इससे हर एक चीज का पूरा पूरा सत इस दूध में आ जाएगा। बीच बीच में इसे थोड़ा चलाते रहेंगे जिससे दूध पतीले के तले में चिपकेगा नहीं। पंद्रह मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर दूध उबालने से ये डेढ़ गिलास से कम होकर सिर्फ़ एक गिलास रह जाएगा और इसमें किशमिश इस तरह फूल जाएगी। बस अब गैस बंद कर देनी है और इसमें से एक किशमिश निकाल कर खा लेनी है। फिर ये दूध गर्म गर्म ही पी लेना है। इसमें कुछ चीज़ें गर्म तासीर की हैं, कुछ ठंडी तासीर की हैं, इसलिए ये एकदम बैलेंस नुस्खा है और हर मौसम में यूज़ किया जा सकता है। ये एक गिलास दूध इस तरह तैयार करके आप सुबह या तो नाश्ते में पी सकते हैं या फिर रात को सोने से एक घंटा पहले पी सकते हैं। इस नुस्खे को यूज़ करने के ये दो बेस्ट टाइम है, इसलिए आपको दोनों में से जो सुटेबल टाइम हो वो टाइम पर आप इसको पीजिए। इस तरह ये नुस्खा डेली एक बार फ्रेश बनाकर यूज़ करना है। डेली इसको आप एक महीने तक यूज़ कीजिए, आपके नीचे के अंग की कमजोरी की प्रॉब्लम पूरी तरह खत्म हो जाएगी, आप में नया जोश, नई एनर्जी आ जाएगी और जो आपकी शादीशुदा ज़िंदगी खराब हो रही थी वो अब खुशियों से भर जाएगी। तो आप इस नुस्खे को यूज़ कीजिए, अपनी लाइफ को हेल्दी और हैप्पी बनाइए। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।